नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में दोस्तों अगर आपने भी तक हमारा चैनल हेल्थ केर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौझूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियों का नोटिफिकेशन आप लोगों को समय से मिलता रहे और प्लीज हमारी वीडियों को लाइक करना ना भूलें दोस्तों आम की पत्तियां हमारे लिए बहुत ही गुड़कारी होती हैं इसलिए तो आयरुवेद में आम को सरोत्तम फल के साथ उत्तम आउसदी भी कहा गया है दोस्तों आम की पत्तियों में मौझूद एंटी आक्सिडेंट और एंटी माइक्रोबियल गुड़ होने के कारण ये लगभग हर बीमारी का असानी से इलाज कर सकता है इसके अलावा इसमें बहुत अधिक मातरा में बिटामिन C, बिटामिन B और बिटामिन A पाया जाता है आम की पत्तियों एक ऐसा खाजाना है जो आप लोगों को लगभग फ्री में ही मिलता है इसलिए अच्छे ढंक से इसका प्रियोग करें तो इसके फायदे आपको चोकाने वाले मिलेंगे जी हां दोस्तों सबसे पहले आप आम की पत्तियों का इस्तमाल करने का तरीका जान लीजिए आम की पत्तियों का कई तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं जैसे हलके हरे रंग के छोटे आकार की आम की पत्तियों को तोड़ लें और उन्हें अच्छे से धोएं और छोटे छोटे टुकडों में काट कर चबाएं या आम के कुछ पत्तों को तोड़िये और राद भर के लिए हलके गुंगुने पानी में डाल कर भिगो दें अगली इसका 7 करें इसके अलावा आप चाहें तो पत्तियों को धो कर धूप में सुखा लें और उसका पाउडर मना लें इस पाउडर की एक चमस ने और एक किलास पानी में मिलाकर पी लें ध्यान रखें इसका 7 खाली पेठी करें आईए आप जानते हैं आम के पत्तों के फैदे आम के पत्तों की मदद से आप बलड सुगर कंट्रोल कर सकते हैं ऐसा आम के पत्तों में मजूद टैनिन के करण होता है आम के पत्तों से निकला अर्क एंसुलीन उत्पादन और ग्लुकोज को बढ़ने से रोक कर बलड सुगर क का अस्तर घटाता है इसके अलामा आम के पत्तों में मवजूद हाइपोग्लाइसेमिक प्रभाव से ब्लड सुगर का अस्तर कम हो जाता है रोज सुभए एक चमच आम की पत्तियों का रोजाना सेवन से ब्लड सुगर लेबल कंट्रोल में रहता है यह गाल ब्लेडर और के पत्री से निजात पाने और लीवर को शिहतमंद रखने में भी मदद करता है रोजाना आम की पत्तियों के पावडर से बना घौल पीने से कीड्नी के स्टोन अर्था कीड्नी की पत्री दूर करने में मदद मिलती यह कोलेस्टराल को कम करता है यहां पर आपको बता दे की हा मारी का कारण कोलेस्ट्राल ही होता है नसों में कोलेस्ट्राल की मातरा बढ़ने से हार्ट अटेक आता है अर्थार ब्लड सरकुलेसर रुख जाता है जिससे ऐसे व्यक्तिकी मित्यों हो जाती है अता हार्ड अटेक के मरीजों के लिए आम के पत्ते किसी वरदान से कम नहीं है तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और बात मानिया आपके एक लाइक से में बहुत दूस्षा मिलती है एक और नई वीडियो बनाने के लिए धर्णवा दोस्तों आपका दिन सुबह टेक क्यार वबाए